बहारा जाती है गुलजार में हरशे महकती है जमाने भर में शैता की शरारत सर पटकती है खुले रहते है दर जन्नत के अनुवार हर लम्मा महे रमजान में अल्ला की रहमत बरसती है मौजिस सामईन हजरात रमजान मुबारक के इस बावरकत महीने में शबनम म्यूजिक पेश करने जा रहे हैं हाजी तस्नीम आरिफ की आवाज में खारी अन्वार आलम उदैपुर का लिखा हुआ एक बहुती हसीन वाकिया उन्वान है रमजान और एक मजूसी का वाकिया हजरात एक मजूसी था यानि आग की पूजा करने वाला था लेकिन वो रमजान के रोजों का एतराम किया करता था दिन में मुसल्मानों के बाजार में या कहीं भी खाया पिया नहीं करता था जो भी खाता था छुपकर खाता था लेकिन अल्ला तबारको ताला ने उस मजूसी को रमजान के एहतराम का क्या सिला दिया कि आप इस वाके में सुनने जा रहे हैं म्यूजिक के फराइज अंजाम दिये हैं कि शोर मलहुतरा ने रिकॉर्डिंग एसकल्याणी स्टूडियो दरिया गंज नई दिली चंदर गानी जी की है आवाज आजी तस्नीम आरिश सेथ पुरवदायूनी की है तो लीजे बहुती इबरत नाक वाकिया रमजान का आपकी खिद्बत में पेश है फुलाइज़ा कीजेगा अनवार उबाया है ये माहे सियाम का अनवार उबाया है ये माहे सियाम का जलवा पसा है इस में रसूले अनाम का जलवा बता है इस में रसूले अनाम को अनवार उबाया है ये माहे सियाम का अनवार वाँ सया है ये माहे सियाम का जल्वा बसा है इस मेरा दूले अनाम का जल्वा बता है इस मेरा दूले अनाम का हम बरकरम है खास ये रभ बेकरीम का ये मानिय एहसान गफूर उर्रहीम का रमजान जैसमाह मुनवर हमें दिया मुमताज है जो सबसे पयंबर हमें दिया सब उम्मतों में हमको बनाया है लाजवा ऐसी किताब दी नहीं बुर्वान का जवाब सद्गे में मुस्तफा के बनाया है ये जहाँ जल्वों से आप ही के सजाया है ये जहाँ एमान की दौलत से नवाजा गया हमें जन्नत कभी हकदार बनाया गया हमें हुकम खुदा रसूल का जो पास करेगा हर किज कभी ना आतिश दोजफ में जलेगा फर्जे खुदा को जो अदा करके दिखाएगा जन्नत उसे मिलेगी वो जन्नत में जाएगा रमदान का जो लोग भी करते है एतराम पाते हैं रब से अज्रू वो होते हैं शादिकाँ आते हैं रब से अज्रू वो होते हैं शादिकाँ शहर बुखारा की ये हिकायत अजीब है तुम वोर से सुनो ये इबारत अजीब है आतिश परस्त एक गरीबी की जद में था मजबूरी बेवसी की वो बेचारा हद में था मजबूरी करके खर्च चलाता था घर का वो दरवाजा देखता था हरी नाम वर का वो दरदर की ठोकरे उसे खाना नसीब था दूभान में घिरा हुआ उसका नसीब था अखलापी बुलंद थे परेकती कमी वो पूजता था आगो को बस थी यही कमी एमान को रखता ना था परवर दिगार पर भरवान की ना जान रसूले वकार पर रहता ना था इसलामी सितारों के साथ में होते हैं मगर भूल भी खारों के साथ में रमदान में ऐलानिया खाता ना था कभी रमदान में ऐलानिया खाता ना था कभी रमदान में ऐलानिया खाता ना था कभी माजार मुसल्मान में जाता ना था कभी माजार मुसल्मान में जाता ना था कभी माजार मुसल्मान में जाता ना था कभी एक रोज का किस्सा है वो माहे सियाम था फूंतों पे मुसल्मान के मौला का नाम था गर गर में तिलावत थी कुरान करीम की रहमत बरस रही थी गफूर ररहीम की वो सहरी औ अफ्तार के मंदर थे खुशनुमा रौनब थी मस्जिदों में सबी दर थे खुशनुमा पर रोज दार के लिए मौसम बहार था सूखे हुए गुलाबों पे आया निखार था गुल्शन थे खुश्बूओं में गुलों के बसे हुए शामों सहर के नूर नभी से सजे हुए एक रोज हो मजूसी था बेटे के साथ में खाने का था सामान कोई उसके हाथ में बाजार मुस्लिमों में वो आए थे उस घरी ऐलानिया कुछ खा लिया बेटे ने उस घरी खुसा बना उस वक्त मजूसी को आ गया उस बाहया पे अबर निदा मत कचा गया उस बाहया पे अबर निदा मत कचा गया मारा तमा चडाट के बेटे से यूँ का तुने किया है मेरी अकिदत का हूँ का ऐलानिया खाता है तू जैरत नहीं तुझे रमजान के महीने से खुलपत नहीं तुझे खाता है रोजदार के तू सामने पिसर कर इसका तू अधब महजी शान है पिसर वाजार मुस्लिमों का है गैरत से काम ले काम आइंगी तेरे ये नसीहत तमाम ले बेटा वो उसका बोला उसी आनमे फिदर खाते हैं आप भी नहे रमजान में फिदर कुछ सोचते नहीं ये जमाना कहेगा क्या ताना जनी से बाज कोई भी रहेगा क्या अरगिस ना ऐसा होगा कभी बख्ष दो खता कोशिश करूंगा फिर कभी मुझसे नहो खता बोला मजूसी करना अदब जानता हूँ मैं खाता हूँ मैं रमजान में ये मानता हूँ मैं खाता हूँ मैं रमजान में ये मानता हूँ मैं बरू बरू खाता नहीं मैं रोज़दार के रहता नहीं उशर्म की चिल्मन उतार के खाता हूँ घर में छुटके बुराई नहीं कोई पासे अदब से मेरी जुदाई नहीं कोई करता हूँ मेरा मुझसा का अदब कुछ नसीब हूँ ऐलाल मन्जिलों के मैं बिल्कुल करीब हूँ पूरी जरूर होंगी तमना ए दिल मेरी कलियां मुराद की सभी जाएंगी खिल मेरी यू रफता रफता बक्त गुजरता चला गया रमजा का एकराम वो करता चला गया बच्टे जवान हो गए दिन भी बदल गए सब रंजो अलम एश के साचे में ढल गए खुशाल वक्त देख के मसरूत आ बहो हर आर तु पूरी हूई उसको मिला बहो तबियत खराब हो गई बच्चे थे पुरमलाल कुछ रोज बाद हो गया फिर किसका इंतकाल कुछ रोज बाद हो गया फिर किसका इंतकाल रह्मत के फरिश्टों ने लिया रूह को संभाल लेकर गए हो पाल जाए रफ जुल जलाद देखा के सीने शहर बुखारा में ऐसा खाफ तावीर जिसकी नेकती सच्चा था उसका पाफ जन्त की बहारों में मजूसी है शान से वो टेह लिता है उसमें बड़ी आनुबान से पूछा के तुम मजूसी थे कैसे मिला मकाम होता है ना जिस पे वो है आपका मकाम बेशक नसीब वालों को मिलती है ये जगा हर शेया मौजूद है ऐसी है ये जगा खिलते हैं रह्मतों के जमन हर घड़ी यहां कोई कमी नहीं है किसी चीज की यहां बैती है नहरे दूद की मेवे है बेमिसाल मैंकी हुई फिजाए है जल्बे है बेमिसाल जन्नत मता है आशका मौमिन के बास दे हर गिज नहीं ये फिर खाए बददन के बास दे हर गिज नहीं ये फिर खाए बददन के बास दे हर गिज नहीं ये फिर खाए बददन के बास दे कहने लगा मजू से खुदा ने करम किया लुत्फों आता के दाखिले बागे इरम किया लायत न था में खुल्ग के बदधेल था बड़ा मुझ जैसे निकमने पे ये ऐसा किया बड़ा रखुबत नहीं थी मज़भे इसलाम से मुझे अवासता नदीन के एकाम से मुझे प्यारे नभी की जात पे इमाना था मेरा आदिश परस्ती देहर में था मशखला मेरा करता था एतराम मैं रमजा की शान का इस बात से खुश हो गया मालिक जहान का हर रोज़ादार के लिए इस दिल में थी जगा बस इस सबब से आज ये मुझे को मिली जगा मरने से पहले दीन की दौलत भी किया था सारी खताएं बक्षती जन्नत भी किया था जो रोज़ादार है वो बड़े खुश नसीब है उन पर नभी का प्यार है रब के खरीब है करते नहीं तादी मुझो माहे से आम की कामिल नहीं है अपने वो इमान में सुनो बेशरई गुजर रोजे का है छोड़ना पुरा बेशक बुराईयों का मिलेगा सिला पुरा नौलाथ परस आतिशे दोज़क में जलेगा महशर में मूँ छुपाने को परदा न मिलेगा रोजा एठान नारे जहन्म से मौमिनों हर रोजादार के लिए जन्नत है मौमिनों करने से अदब साहिबे एमान बन गया फजले खुदा से खुल्ग का मेहमान बन गया गफलत न करना तुम कभी सोमों सलात से लोग अपनी लगाए रहो उस रफ की जात से अनवार फूल जी से जी इबरत का खिलेगा मरने के बाद फिर कभी मौगा न मिलेगा